में अप इस वीडियों में सीखें कि हम देक्स टोप की आई किसे लाते हैं कि सबसे पहले हमने जैसे हमने बंदर स्टोल कि हैं उसके बाद ऐसे आता है utan हमने करना है राइट क्लिक करना है डाक्स्टोप के पर इसके बाद परस्टनलाइज और इसके बाद हमने टिक करना है एक चेंज डाक्सटोप एक आइकन अब तो माई कंप्टूटर युजर फाइल नेटवर्क रिसाइकल बीन और कंट्रोल पैनल और नेचे अपलाई और ओके इसके बाद हम यहां से थीम सेट कर दूखते हैं जैसे हमने यह थीम सेट करने जिसके पर टिकल कर भी आ जाएगी तो ऐसे करते हैं और फिर इसको हमने क्लोज कर दिया अभी आप देखोगा कि हमारे कंप्टूटर के अबर आइकन आगे इसके बा